Hello viewers, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे फ़िश करी बनाने की रेसिपी। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। फ़िश करी बनाने के लिए हम सबसे पहले फ़िश को मैरिनेट करेंगे। हमने यहाँ पर आधा किलो फ़िश ली है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक tsp नमक और ऐड करेंगे एक tsp लाल मिर्च पाउडर। साथ ही में ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। देखिए, इस स्टेज पर आप इसमें आधे नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं और फ़िश आप कोई सी भी ले सकते हैं। इन सारे मसालों को हम फ़िश के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैरिनेशन के मसालों को हम इस तरह से हाथों की मदद से मसल मसल कर फ़िश की दोनों तरफ अच्छे से कोट कर लेंगे और इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे। अब हम ग्रेवी के लिए पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने नारियल का चौथा हिस्सा लिया है, यानी कि आधे का आधा नारियल, जिसकी हमने इस तरह से स्लाइसिस कर ली और दस काजू लिए हैं। साथ ही में एक बड़ी हरी मिर्च को हमने इस तरह के बड़े टुकड़ों में कट करके लिया है। बीस लहसुन की कलियाँ ली है और एक इंच के अदरक के टुकड़े को छील कर इस तरह से इसकी स्लाइसिस कर ली है। इन सारी चीज़ों को हम मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अब हमें फ़िश को फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर हमने पैन में तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। देखिए, इस तेल में हमने पहले भी फ़िश फ्राई की थी, इसलिए आपको इसका कलर थोड़ा लाल लग रहा होगा। इसमें हम मैरिनेट की हुई फ़िश ऐड करके इसे हाई फ्लेम पर सेलो फ्राई करेंगे। मैरिनेट की हुई सारी फ़िश को एक साथ फ्राई कर लें या तो फिर दो पार्ट में डिवाइड करके फ्राई कर लें। देखिए, जब भी आप फ़िश करी बना रहे हो तो इस स्टेप को ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। तेल में कुछ देर तक फ्राई करते हैं तो इसका पानी सूख जाता है और फ़िश करी बनाने के बाद इसमें बिल्कुल भी स्मेल वगैरह नहीं आती। एक तरफ से हमने इसे हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया। अब हम इसकी साइड्स को चेंज कर देंगे और दूसरी तरफ से भी इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। दोनों तरफ से दो दो मिनट के लिए, यानी कि टोटल चार मिनट के लिए हमें फ़िश को हाई फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेना है और इसे हम तेल में से निकाल लेंगे।
बाकी की बची हुई फ़िश को हम इसी तरह तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। पैन में सारी फ़िश को हमने फ्राई कर लिया और ज़्यादा के तेल को निकाल लिया। देखिए, तेल ऑलरेडी गर्म है तो हम इसमें खड़े मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक दालचीनी का टुकड़ा, पाँच काली मिर्च और एक फूल चकरी। और ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जीरा। खड़े मसालों के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे कड़ी पत्ता। और कड़ी पत्ते को हम तेल में कुछ सेकंड तक चटकने देंगे। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट। देखिए, आप इस स्टेज पर प्याज को बारीक काट कर भी ऐड कर सकते हैं। अब हमें लो फ्लेम पर प्याज को तब तक भूनना है जब तक इसका कच्चापन दूर ना हो जाए। तो इस तरह से हमने लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए प्याज को भून लिया। इसका कलर थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने लगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर का पेस्ट। तो हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को भी हम तेल में अच्छे से भूनेंगे। इसमें आप टमाटर ना ऐड करना चाहो तो इसे स्किप करके दही भी ऐड कर सकते हैं। तेल में टमाटर को अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें सूखे मसाले ऐड कर देंगे, जैसे कि एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और ऐड करेंगे एक टीस्पून धनिया पाउडर। साथ ही में ऐड कर देंगे एक टीस्पून नमक। नमक ध्यान से ऐड करेंगे क्योंकि हमने फ़िश को मैरिनेट करते वक्त भी इसमें नमक ऐड किया है। और ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमने यहाँ पर एक टीस्पून भर के कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती, इसलिए हमने इसमें ज़्यादा ऐड की है ताकि ग्रेवी में बढ़िया सा कलर आ जाए। सारे मसालों को हमने लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से भून लिया। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ नारियल, हरी मिर्च, काजू, अदरक और लहसुन का पेस्ट। साथ ही में ऐड कर देंगे चार टेबलस्पून पानी। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे कवर करके पकाएंगे और बीच-बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे ताकि जो मसाले हैं वो जल ना जाए। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। तो हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया। आप देख सकते हैं कि सारे मसालों की भुनाई बहुत ही अच्छे तरीके से हो चुकी है और इसका जो तेल है वो भी सरफेस पर आने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड कर देंगे।
तो हमने यहाँ पर ग्रेवी के लिए डेढ़ ग्लास पानी ऐड किया है। देखिए, आप पानी की क्वांटिटी अपने हिसाब से भी मेज़र कर सकते हैं कि आपको किस तरह की ग्रेवी चाहिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर ऐड कर देंगे और ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला। साथ ही में ऐड कर देंगे एक टीस्पून भुनी हुई कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हम हाथों की मदद से क्रश करते हुए इसमें ऐड करेंगे। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राई की हुई फ़िश। अब हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे। हल्के हाथों से इसे मिक्स करेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें उबाल आने देंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे कवर करके लो फ्लेम पर कुछ देर तक पकाएंगे। इसे कवर करके हमने लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लिया। साथ ही में ये जो fish curry है वो बनकर तैयार है। देखिए, इस तरह की हमने इसकी कंसिस्टेंसी रखी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसे हरे धनिया से गार्निश करेंगे। गार्निशिंग के लिए आप छोटी हरी मिर्च को सेंटर में से कट करके भी इसमें ऐड कर सकते हैं और इसे डिश आउट कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है लजीज और मसालेदार fish curry. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।